नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस YouTube channel पर। आज की क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं न्यू गेम को, आज जिसका नाम है kho-kho. आज की क्लास में हम kho-kho पढ़ेंगे। पिछली क्लास में हमने पिछली दो क्लास में हमने कबड्डी को कंप्लीट कर लिया, उसी तरीके से दो क्लास में हम kho-kho को कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे kho-kho खेल के मैदान की माप, फिर पढ़ेंगे kho-kho का इतिहास, फिर पढ़ेंगे हम kho-kho से संबंधित शब्दावली, फिर आधारभूत कौशल पढ़ेंगे, फिर अवार्ड भी पढ़ेंगे इस वीडियो में। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। और जिस तरीके से आप लोगों का यूपी टीजीटी और पीजीटी और आपका LT Grade भर्ती की जो पेपर आता है, उसी तरीके से हम इस टॉपिक को कवर करेंगे। ज़्यादा डीप नहीं जाएंगे जिससे आप लोगों को कन्फ्यूजन हो। जिस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं उसी तरीके से हम इस क्लास को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे kho-kho खेल के मैदान की माप, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो kho-kho खेल का जो मैदान है वो कैसा होता है, आयताकार होता है। कैसा होता है? आयताकार होता है, ठीक है, रेक्टेंगल होता है। और ये केवल इकलौता खेल का मैदान है जिसको पूरब से पश्चिम की तरफ बनाया जाता है। याद रखना, अगर क्वेश्चन आता है कि पूरब से पश्चिम की ओर बनाए जाने वाला खेल का मैदान कौन सा है, तो आपको टिक बंद टिक कर देना है, आंखें बंद करके, kho-kho खेल का मैदान पूरब से पश्चिम दिशा की ओर बनाया जाता है, ठीक है। और आयताकार आपका मैदान होता है, मैदान की शेप जो होती है आयताकार होती है, ठीक है। तो अब बात करेंगे हम सबसे पहले लंबाई की, ठीक है। तो लंबाई कितनी होती है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, माफ़ कीजिएगा, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक जो लंबाई होती है आपकी वो होती है आपकी 27 मीटर। आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है 27 मीटर, ठीक है। और जो यहाँ से और यहाँ तक जो इसकी चौड़ाई होती है वो होती है आपकी 16 मीटर, देख सकते हैं आप साइड में लिखा है 16 मीटर, ठीक है। तो इस तरीके से जो kho-kho मैदान की लंबाई चौड़ाई होती है वो होती है सत्ताईस, सत्ताईस इंटू सोलह मीटर, ठीक है, 16 मीटर होती है, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, माफ़ कीजिएगा यहाँ पर 27, हाँ सत्ताईस इंटू सोलह मीटर होती है। अगर क्योंकि जो हमारा उत्तर प्रदेश बोर्ड है काफ़ी स्लो काम करता है, तो अभी तक जो क्वेश्चन आते हैं वो यही आते हैं कि उनतीस गुणा सोलह, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि जो पहले जो खेल के मैदान की माप थी kho-kho के, वो होती थी उनतीस गुणा सोलह मीटर, ठीक है। कितनी होती थी? उनतीस गुणा सोलह मीटर होती थी, ठीक है, उनतीस गुणा सोलह मीटर। इसको भी याद रखिएगा, आपको अगर सत्ताईस गुणा सोलह मीटर नहीं मिलता तो उनतीस गुणा सोलह मीटर आपको मिलेगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं यहाँ पर आप लोगों के देखो आपका आयताकार मैदान होता है, लंबाई 27 मीटर होती है, चौड़ाई 16 मीटर होती है, ठीक है। तो इसमें जो फर्स्ट बॉक्स होता है इसको हम फ्री जोन कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मार्क कर दिया, इसकी जो लंबाई होती है वो डेढ़ मीटर होती है, ठीक है। फ्री जोन की जो लंबाई होती है डेढ़ मीटर होती है। और जो ये वाला बॉक्स है, ठीक है, ये वाला जो बॉक्स है इसको कहते हैं फर्स्ट बॉक्स। तो याद रखिएगा पोल से पोल वाले जो दोनों बॉक्स होते हैं लेफ्ट साइड में भी और राइट साइड भी, दोनों साइड जो बॉक्स होते हैं ये वाला और ये वाला, देखो ये मैंने मार्क कर दिया यहाँ पर, ये दोनों आपके फर्स्ट बॉक्स कहलाएंगे, ठीक है। तो फर्स्ट बॉक्स की जो फर्स्ट बॉक्स की जो लंबाई होती है वो होती है आपकी 2.55 मीटर, मतलब दो पचपन मीटर होती है, दो दशमलव पचपन मीटर इसकी लंबाई होती है, ठीक है। और जो बाकी के बॉक्स होते हैं ये वाले, देखो मैं मार्क कर रहा हूँ, ये सभी जो हैं आपके, इनकी जो लंबाई होती है वो होती है आपकी दो दशमलव तीस मीटर, ठीक है, दो तीस मीटर होती है, ठीक है। याद रखिएगा फर्स्ट बॉक्स होते हैं दो पचपन के और जो बाकी बॉक्सेस होते हैं दो तीस मीटर के होते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पर आपकी जो पोल से पोल की डिस्टेंस होती है, ये आप देख सकते हैं कि पोल से पोल, एक पोल से दूसरे पोल की जो दूरी होती है वो कितनी होती है आपकी 24 मीटर होती है, ठीक है। कितनी होती है? 24 मीटर। पहले कितनी होती थी? पहले होती थी आपकी तेईस दशमलव पचास मीटर होती थी, अब क्लियर होती है 24 मीटर, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पर, देखो आपके जो बॉक्स होते हैं, ठीक है, यहाँ पर ये जो लाइन बन रही है, ये ये जो लाइन बन रही है आपको दिखा देता हूँ, ये, ये जो लाइन बन रही है इनको हम कहते हैं क्रॉस लाइन, ठीक है। ये जो देख रहे हैं ये सब क्रॉस लाइन है, ठीक है। मैं क्लियर कर देता हूँ, कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ये आपकी one two three four five six seven eight, ठीक है, एट आपकी क्रॉस लाइन होती है जिसकी चौड़ाई आपकी होती है पैंतीस सेंटीमीटर, ठीक है, पैंतीस सेमी होती है। कितनी होती है? पैंतीस सेंटीमीटर होती है, याद रखिएगा। और जो सेंटर लाइन होती है, ये जो आप देख रहे हैं ये सेंटर लाइन जो है इसकी जो चौड़ाई होती है वो होती है तीस सेंटीमीटर, ठीक है, तीस सेमी होती है, ठीक है, तीस सेमी होती है। तो जो आपस में यहाँ पर ये जो बॉक्सेस बन रहे हैं, ये जहाँ पर क्रॉस कर रहे हैं एक दूसरे को, यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर एक बॉक्स बन जाता है, ठीक है। तो उस बॉक्स की जो माफ़ कीजिएगा, जो बॉक्स होता है उसकी जो लंबाई चौड़ाई होती है वो हो जाएगी, आप देख सकते हैं यहाँ पर तीस इंटू पैंतीस सेंटीमीटर हो जाएगी, ठीक है। आ सकता है जो kho-kho में बैठने का बॉक्स होता है उसकी जो लंबाई चौड़ाई कितनी होती है, उसका शेप कितना होता है, तो हो जाएगा तीस इंटू पैंतीस सेंटीमीटर, ठीक है, याद रखिएगा। अब बात करेंगे यहाँ पर हम पोल की, तो जो पोल देख रहे हैं आप, एक पोल यहाँ पर है, एक पोल यहाँ पर है, ठीक है। तो जो पोल की हाइट होती है वो आपको मैं दिखा देता हूँ जूम करके।
एक दशमलव बीस सेंटीमीटर, बीस मीटर से एक दशमलव पच्चीस मीटर होती है। आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि एक एक सौ बीस सेंटीमीटर, ठीक है, एक सौ बीस सेंटीमीटर भी कह सकते हैं अगर मीटर में सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर, ठीक है। और यहाँ पर आप दशमलव लगा देंगे तो मीटर में हो जाएगा 1.20 मीटर से 1.205 मीटर तक होती है, ठीक है, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पर आपकी जो आ, लाइन की बात कर लेते हैं। ये जो लाइन होती है ये आपकी साइड लाइन है, ठीक है, ये आपकी साइड लाइन होती है। तो ये जो है ना आपकी ये साइड लाइन है, ठीक है, इनको याद रखिएगा, ये साइड लाइन है। मैं आपको एज ए प्रैक्टिकल वर्क जब आप कभी करेंगे तो आपको उसमें हेल्प करेगी, ठीक है। ये चीज़ें एग्जाम में तो आती नहीं है, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। और जो आपकी लॉबी होती है यहाँ से डेढ़ मीटर होती है, यहाँ से भी डेढ़ मीटर होती है, तो चारों तरफ से आपकी डेढ़ मीटर की लॉबी होती है, ठीक है। चारों तरफ से जो कवर करती है उसको हम लॉबी कहते हैं। अब बात करेंगे यहाँ पर आपके जो एंट्री जोन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है batch entry zone team A, ठीक है। एक टीम यहाँ से एंटर करेगी और एक टीम यहाँ से एंटर करेगी, ठीक है। दोनों टीमों के एंट्री जोन अलग अलग होते हैं। क्या होता है kho-kho में, जब रनिंग वाली टीम होती है तो उसके तीन तीन खिलाड़ी के एक बैच बनता है, तीन खिलाड़ी का एक बैच बनेगा जो कि यहाँ से एंट्री लेगा, इसमें बैठने के बाद यहाँ से एंट्री लेगा, ठीक है। तो आपके जो बैच होते हैं वो आप याद रखिएगा, क्वेश्चन बना हुआ है एक दो बार कि kho-kho में खिलाड़ियों के बैच में कितने खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। तो एक बैच में तीन खिलाड़ी होते हैं, जो रनिंग का बैच होता है उसमें तीन खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पर कि क्या होता है कि जो रूल्स की बात करेंगे उसकी आगे करेंगे रूल्स की बात, अभी देख लेते हैं मेजरमेंट को ही समझ लेते हैं पहले। तो यहाँ पर देखो ये लिखा है कि kho-kho खेल के मैदान की लंबाई चौड़ाई सत्ताईस गुणा सोलह मीटर होती है और पहले कितनी थी, उनतीस गुणा सोलह मीटर होती थी, लिखा भी है मैंने पहले। और पोल से पोल की दूरी कितनी होती है, अब होती है चौबीस मीटर और पहले होती थी तेईस पॉइंट पचास मीटर होती थी। फ्री जोन एरिया कितना होता था, पहले होता था सोलह इंटू सॉरी माफ़ कीजिएगा, ये अब है आपका सोलह इंटू डेढ़ मीटर, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ एक बार, इसको समझ में आ जाएगा आपको लोगों को कि जैसे कि आपका ये जो ये चीज़ है आपकी, माफ़ कीजिएगा इधर दिखाता हूँ, ये जो है आपकी देखो डेढ़ मीटर होती है, ये चीज़ मैंने आपको बताई, और ये चीज़ होती है आपकी सोलह मीटर ये वाली लंबाई, तो इसका जो एरिया हो जाएगा डेढ़ इंटू सोलह मीटर हो जाएगा, ठीक है, डेढ़ इंटू सोलह मीटर हो जाएगा। अब देखते हैं मैदान के चारों ओर लॉबी कितनी बताई मैंने, डेढ़ मीटर बताई, ठीक है। और क्रॉस लाइन की जो संख्या होती है वो आठ होती है, आठ बॉक्स होते हैं जो वहाँ पर सेंटर लाइन एक दूसरे को काटती है, वहाँ पर बैठने के लिए बॉक्स बन जाते हैं, उसको हम बॉक्स कहते हैं, जिसमें खिलाड़ी बैठ जाते हैं, ठीक है।
अब है यहाँ पर पोल की ज़मीन से ऊंचाई। तो पोल की ज़मीन से ऊंचाई 1.20 से 1.25 मीटर होती है, या आप इसको सेंटीमीटर में कहें तो कह सकते हैं 120 सेंटीमीटर से 125 सेंटीमीटर होती है, ठीक है। पोल की जो परिधि होती है वो कितनी होती है, चाल तीस से चालीस सेंटीमीटर होती है। परिधि क्या होती है, इस तरीके जो सरकमफेरेंस होता है उसको हम परिधि कहते हैं, ठीक है। तो परिधि आपकी तीस से चालीस सेंटीमीटर होती है और पोल का जो व्यास होता है, जो डायमीटर होता है, वो होता है नौ से दस सेंटीमीटर, ठीक है। नौ से दस सेंटीमीटर ऐसे जो ये होता है ये डायमीटर होता है, ठीक है। तो <clears throat> आपका नौ से दस सेंटीमीटर होता है पोल का डायमीटर या व्यास। आगे देखेंगे कि जो पोल, पोल लाइन से पहले बॉक्स की दूरी है, मैंने आपको बताया था कि दो पचपन होती है, ठीक है, दो पचपन होती है। फर्स्ट बॉक्स जो होता है आपका दो पचपन का होता है, ठीक है, और जो बाकी होते हैं वो दो दो तीस के होते हैं। बाकी बॉक्स की दूरी कितनी होती है, टू पॉइंट थ्री जीरो मीटर, मतलब दो तीस मीटर के होते हैं बॉक्स, ठीक है। अंदर के बॉक्स जो होते हैं बाकी दो तीस मीटर के होते हैं सारे, ठीक है। अब देखेंगे आगे की ओर, क्रॉस लाइन की चौड़ाई कितनी होती है। क्रॉस लाइन की चौड़ाई मैंने आपको बताई है पैंतीस सेंटीमीटर होती है और सेंटर लाइन की तीस सेंटीमीटर होती है। जब आपस में काटते हैं तो एक बॉक्स बनता है जिसकी, जिसको हम बैठने के लिए जगह बोलते हैं, ठीक है, सिटिंग बॉक्स बोलते हैं। उसमें खिलाड़ी चेजर बैठता है और उसकी जो लंबाई गुणा चौड़ाई हो जाएगी वो हो जाएगी तीस इंटू पैंतीस सेंटीमीटर, ठीक है। अब है यहाँ पर खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, तो खिलाड़ियों की संख्या बारह होती है और खेलने वाले नौ होते हैं और अतिरिक्त आपके तीन होते हैं, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई। नौ प्लेइंग होते हैं और आपके तीन एक्स्ट्रा होते हैं जिसको हम सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, किसी खिलाड़ी को चोट लगने पर या किसी खिलाड़ी को अच्छा परफॉर्म ना करने पर सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, ठीक है। अब है यहाँ पर kho-kho खेल की समय अवधि। देखो ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं लोग। मैं आप लोगों को थोड़ा सा सही से बता देता हूँ इसको जूम करके। देखो पहले नौ मिनट का एक मैच होगा, नौ मिनट की एक इनिंग होगी, ठीक है, पाँच मिनट का एक रेस्ट होगा, फिर नौ मिनट की एक इनिंग होगी जी, ठीक है। और यहाँ पर आप क्या होगा कि नौ मिनट का आपका इंटरवल हो जाएगा, ठीक है। माफ़ कीजिएगा ये मैंने गलत लिख दिया है शायद, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। नौ पाँच नौ नौ पाँच, हाँ ये गलत लिख दिया मैंने, तो मैं आपको दिखाता हूँ। देखो मैं आपको समझाता हूँ कैसे होती है, इस पर मत जाना, गलत मैं आपको जो दिखा रहा हूँ वो जाइएगा, आप उस पर जाइएगा, ठीक है। नौ नौ मिनट की इनिंग होती है, पाँच मिनट का रेस्ट होता है, फिर नौ मिनट की इनिंग होती है, ठीक है, फिर इंटरवल होता है, ठीक है, नौ मिनट का, ठीक है, नौ मिनट का इंटरवल हो गया, फिर नौ मिनट की इनिंग होती है, फिर पाँच मिनट का रेस्ट होता है, फिर नौ मिनट की इनिंग होती है, ठीक है। तो ये आप नोट डाउन करिएगा, जो बच्चे नोट्स बना रहे हैं वो इस चीज़ को नोट डाउन करिएगा, ठीक है। वो वहाँ पर मिस्टेक बाय मिस्टेक मैंने गलत लिख दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये इंटरवल हो जाएगा, बाकी ये दो इनिंग हो जाएगी, ये और ये, ठीक है। और इसकी जो टोटल ड्यूरेशन होती है वो होती है आपकी पचपन मिनट। कई बार पूछा गया है कि kho-kho खेल की ड्यूरेशन कितनी होती है, पचपन मिनट होती है, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार बन चुका है।
अब है यहाँ पर आपके मैच अधिकारियों की संख्या, ठीक है। तो मैच अधिकारी कितने होते हैं, वही कबड्डी वाला रूल देखो, एक रेफरी होता है जो चारों तरफ घूम के आपको फुल ऑब्जर्वेशन करता है गेम की, फाइनल डिसीजन उसका होता है। दो एम्पायर होते हैं जो साइड लाइन पे खड़े होकर विसल करते हैं, और एक टाइम कीपर होता है जो टाइम नोट डाउन करता है। दो स्कोरर होते हैं, ठीक है, दो स्कोरर होते हैं, एक मेन स्कोरर होता है, एक हेल्पर स्कोरर होता है, सहायक स्कोरर इसको हम कहते हैं, ठीक है। टोटल जो अधिकारी होते हैं वो छः होते हैं kho-kho में, ठीक है। अब है यहाँ पर मैदान में लाइनों की चौड़ाई कितनी होती है, तो जिस तरीके से कबड्डी में लाइनों की चौड़ाई होती है पाँच सेंटीमीटर, उसी तरीके से kho-kho में भी लंबाई, सॉरी, जो चूना होता है, जो चूने की लाइन होती है उसकी चौड़ाई पाँच सेंटीमीटर होती है, याद रखिएगा। तो I hope ये मेजरमेंट आपको क्लियर हो गई होगी। अब बढ़ेंगे हम रूल की तरफ, ठीक है। रूल देख लेते हैं कि रूल क्या कहते हैं, किस तरीके से खेलते हैं। तो यहाँ पर एक टीम होती है आपकी चेजर की टीम, एक टीम होती है रनर की टीम, ठीक है। तो वहाँ पर <clears throat> माफ़ कीजिएगा, वहाँ पर टॉस होता है। टॉस होने के बाद आपको डिसाइड करना होता है कि आप चेजिंग करेंगे या रनिंग करेंगे, ठीक है। इसमें कोड डिसाइड करने का कोई मैटर नहीं होता, तो वहाँ पर आपको चूज़ करना होता है कि आप चेजिंग करेंगे या रनिंग करेंगे, ठीक है। चेजिंग टीम वो होती है जो आपका कोर्ट में बैठ के खिलाड़ी को छूती है, ठीक है, टच करती है। रनिंग टीम वो होती है जो चेजर से भाग रही होती है, ठीक है, रनिंग कर रही होती है, ठीक है, उसको रनिंग टीम कहते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, टॉस से डिसाइड होगा। अब मान लीजिए ए टीम ने यहाँ पर टॉस जीता और उसने चूज़ किया चेजिंग, ठीक है, चेजिंग चूज़ किया तो क्या होगा कि ए टीम का पहला खिलाड़ी यहाँ बैठेगा, दूसरा यहाँ, तीसरा यहाँ, चौथा यहाँ, पांचवा यहाँ, छठा यहाँ, सातवां यहाँ, आठवां यहाँ, हर बॉक्स में खिलाड़ी बैठ जाएगा और एक खिलाड़ी यहाँ पर पोल पर खड़ा हो जाएगा, ठीक है। अब जो बी टीम के खिलाड़ी है, रनर खिलाड़ी हैं, एक यहाँ पर खड़ा हो जाएगा, अंदाजे से बता रहा हूँ, कहीं भी खड़े हो सकते हैं, यहाँ पर खड़ा हो जाएगा, यहाँ पर खड़ा हो जाएगा, ठीक है। अब विसल बजेगी तो ये वाला जो बंदा है ना, यहाँ पर ये वाला, ये बंदा पोल के पास वाला, ये स्टार्ट करेगा गेम को, छूना शुरू करेगा और गेम चलता रहेगा, ठीक है, गेम चलता रहेगा। उसमें क्या होगा कि इसी तरीके से चार इनिंग होगी, एक बार एक टीम बैठेगी, दूसरी टीम को टच करेगी, एक बार दूसरी टीम बैठेगी, दूसरी टीम को टच करेगी, ठीक है। इस तरीके से जो टीम ज़्यादा पॉइंट बना लेती है वो आपका विनर हो जाती है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर ये वाला बंदा भी टच हो गया, ये वाला बंदा भी टच हो गया, ये वाला बंदा भी टच हो गया, ठीक है। अब एक बैच और आएगा तीन बंदों का, ठीक है, वही चीज़ गेम चलता रहेगा कंटिन्यू, टाइम आउट नहीं होता, ठीक है, याद रखिएगा kho-kho में टाइम आउट नहीं होता है, आपका गेम कंटिन्यू चलता रहेगा। और उसके बाद तीन खिलाड़ी और आ जाएंगे, ठीक है। फिर दूसरे बैच के भी तीनों खिलाड़ी टच हो गए तो फिर तीसरा बैच आ जाएगा, ठीक है। नौ खिलाड़ी होते हैं, तीन तीन के बैच में तीन बैच बनते हैं, ठीक है।
तीनों बैच आउट हो गए, मान लीजिए तीसरा बैच भी आउट हो गया, तो फिर क्या होगा, आप लोगों का पहला बैच रिपीट हो जाएगा, पहला बैच आ जाएगा, फिर दूसरा बैच रिपीट हो जाएगा, फिर तीसरा बैच रिपीट, इसी तरीके से रिपीटेशन चलता रहेगा वहाँ पर, ठीक है। और जो टीम ज़्यादा पॉइंट गेन कर लेगी चारों इनिंग में वो विजेता हो जाएगी, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर टॉस, सॉरी माफ़ कीजिएगा, अब मान लीजिए कि मैच टाई हो गया, ठीक है, निर्णय नहीं निकला, इक्वल हो गए दोनों के पॉइंट, तो फिर क्या होगा, पाँच पाँच मिनट का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा। कितने मिनट का, पाँच पाँच मिनट का, ठीक है, पाँच पाँच मिनट का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा। और यहाँ पर टू लिखा है ये, ठीक है, पाँच पाँच मिनट का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा। उसके बाद भी अगर निर्णय नहीं निकलता है तो फिर आपका सडन डेथ कराया जाएगा। सडन डेथ में क्या होगा कि जो आपके बेस्ट रनर है वो रनिंग के लिए आ जाएंगे और एक टीम बैठ जाएगी। जैसे कि मान लीजिए ए टीम यहाँ पर बैठ गई, यहाँ पर बैठ गई, यहाँ पर बैठ गई, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे बैठ गई, ठीक है। और यहाँ पर स्टार्ट वाला ये बंदा यहाँ पर खड़ा है, ये बंदा यहाँ पर खड़ा है, ये बंदा यहाँ पर खड़ा है। तो यहाँ पर विसल हुई, इस बंदे ने यहाँ इस बंदे को दस सेकंड में छू दिया, ठीक है। अब वहाँ पर मैच खत्म हो जाएगा, मतलब ये इनिंग खत्म हो जाएगी। फिर दूसरी टीम यहाँ पर बी टीम यहाँ पर बैठेगी, सेम चीज़ रिपीट हो जाएगी, वो रनिंग करेगी दूसरी टीम और दूसरी टीम चेजिंग करेगी। अब इस वाली टीम ने इनको सात सेकंड में टच कर दिया, तो साठ सेकंड वाली जो कम समय में टच करेगी तो वो जीत जाएगी। सात सेकंड में जिसने टच किया वो जीत जाएगी। वहाँ पर कह सकते हैं कि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट जो बनाता है वो ही इस टीम का विनर होता है, ठीक है। एक खिलाड़ी को टच करने का एक पॉइंट होता है, ठीक है। आज आप अब रूल समझ आ गया होगा। अब बढ़ेंगे हम हिस्ट्री की तरफ। तो जो kho-kho खेल का इतिहास है उसको देख लेते हैं। तो kho-kho खेल की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, पुणे, ठीक है, पुणे जिमखाना महाराष्ट्र, ठीक है, स्टेट महाराष्ट्र और कंट्री आपके इंडिया 1914 में हुई है, ठीक है। एक kho-kho संघ की स्थापना, देखो काफ़ी विवादित क्वेश्चन रहा है ये आपका, कहीं 1955 देखने को मिलेगा, कहीं 1960 देखने को मिलेगा, ठीक है। जहाँ आपका 1955 मिलता है वहाँ 1955 लगाइए, जहाँ 1960 मिलता है वहाँ 1960 लगाइए। लेकिन अगर जहाँ पर दोनों मिल जाएंगे आपको तो वहाँ पर आपको 1960 लगाना है, ठीक है। जो ऑफिशियल है वो 1960 है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका हनुमान ओलंपिक खेलों में प्रदर्शन कब किया था, तो यहाँ पर 1936 के बर्लिन ओलंपिक में किया था, कबड्डी के साथ किया था, कबड्डी में भी 1936 में किया था और इसने भी दोनों गेम एक साथ गए थे प्रदर्शन के लिए, ठीक है। किसके द्वारा गए थे, हनुमान व्यायाम प्रचारक मंडल द्वारा गए थे। अंतर विश्वविद्यालय में शामिल कब हुआ, उन्नीस सौ बावन में हुआ, ठीक है। और आपका जो पुरुष, पुरुष की प्रथम राष्ट्रीय प्रतियोगिता हुई 1960 में विजयवाड़ा में हुई और महिलाओं की प्रथम राष्ट्रीय प्रतियोगिता 1961 में कोल्हापुर में हुई, ठीक है। काफ़ी दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महिला की और पुरुष की राष्ट्रीय प्रतियोगिता कब हुई थी, ठीक है। एशियाई खेलों में प्रदर्शन कब हुआ आपका, उन्नीस सौ बयासी में हुआ, ठीक है।
अब देखते हैं आपका यहाँ पर जो मैंने हिस्ट्री बताई बहुत शॉर्ट में बताई है, इसी तरीके के आप लोगों को क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादा डीप क्वेश्चन नहीं आते हैं, ठीक है। अब है यहाँ पर आपका प्रथम अर्जुन अवार्ड विजेता, ठीक है। प्रथम अर्जुन अवार्ड विजेता जो है सुधीर भास्कर राव जी है, जिन्होंने 1970 में अर्जुन अवार्ड मिला था, ठीक है। और आपके जो प्रथम द्रोणाचार्य अवार्ड विजेता है वो है गोपाल पुरुषोत्तम दास फड़के, ठीक है। ये इनको 2000 में मिला था और अभी तक सिर्फ एक ही खिलाड़ी हैं, एक ही कोच हैं जिनको अभी तक द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है। याद रखिएगा, केवल इकलौते खिलाड़ी कोच हैं जिनको द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है, ठीक है। अब बात करेंगे, देखो मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोग नोट्स बना रहे हैं, ठीक है, कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं कि नोट्स बना रहे हैं सर, अगर आप लोग चाहें तो टेलीग्राम पे Telegram channel को ज्वाइन करें, वहाँ से आप डिस्कशन ग्रुप में मेरे से पर्सनली चैट भी कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको पीडीएफ दे दूँगा। जो आप लोग नोट्स बना रहे हैं तो वो पीडीएफ दे दूँगा, आप उससे अपना जो जो नोट्स हैं वो जल्दी प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। अब है खेल शब्दावली, खे, मतलब खेल में यूज होने वाली शब्दावली कौन कौन सी है, तो ठीक है, यहाँ पर रनर होते हैं, चेजर होते हैं जो छूते हैं एक दूसरे रनर को, फिर पोल होते हैं, क्रॉस लाइन होती है, ठीक है, जो आठ होती है, फ्री जोन होता है। फ्री जोन का मैं आपको बताना भूल गया, जो फ्री जोन होता है, ठीक है, पोल से पोल वाली जो लाइन है, ठीक है, ये जो लाइन है आपकी इस तरीके से होती है, इस तरीके से होते हैं, ठीक है, और ये फ्री जोन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो ये पोल खड़ा है यहाँ पर और ये पोल खड़ा है, तो पोल से पोल के बीच का जो एरिया है उसमें रूल लागू होते हैं। जो फ्री जोन एरिया है वो फ्री होता है, मतलब किसी तरीके से घूम के खिलाड़ी एक खिलाड़ी को टच कर सकता है, ठीक है, वहाँ पे कोई रूल लागू नहीं होते, ठीक है, इसलिए इसको फ्री जोन कहा जाता है। अब है यहाँ पर एक्टिव चेजर, मैंने आपको बता दिया कौन होता है। एक्टिव रनर कौन सा होता है, जिसके पीछे एक्टिव चेजर भाग रहा होता है उसको एक्टिव रनर कहते हैं, ठीक है। रिसीडिंग, ठीक है, रिसेंडिंग होगा ये, रिसेंडिंग, ठीक है, वापस भेजना खिलाड़ी को। और फिर शोल्डर डायरेक्शन है आपका, शोल्डर डायरेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट। देखो जो मेन चीज़ है kho-kho में शोल्डर डायरेक्शन होता है। आपको मैं बता दूं कि एक साइड, जिस साइड आप मुड़ जाते हो उसी साइड आपको भागना होता है। चेजर की बात हो रही है यहाँ पर कि एक साइड जिधर को मुड़ गया उधर को ही भागना होता है, पीछे नहीं भाग सकता, नहीं तो फाउल हो जाता है, बैक हो जाती है, ठीक है। फिर है पोल डाइव, ठीक है। पोल डाइव क्या होती है, पोल पर लटक कर खिलाड़ी को दूसरी तरफ से छूना, उसको पोल डाइव कहते हैं। फिर होता है आपका सिटिंग बॉक्स जिसमें खिलाड़ी बैठता है। फिर होता है चैन, ठीक है, चैन रनिंग, ठीक है, मैं आपको आगे बताऊंगा। और फिर होता है डायरेक्शन, ठीक है, डायरेक्शन मैंने आपको बता दिया कि एक तरफ मुड़ जाते हैं तो दूसरी तरफ नहीं मुड़ते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर देखो चेजिंग, ठीक है, चेजिंग मैंने आपको बता दी, जो चेज करता है मतलब रनर को छूता है, खो देना आधारभूत कौशल की बात है। टैपिंग, ठीक है, टच करने की जगह तुम आप शरीर पर टच ना करके उसे पैर पर टच करते हैं तो उसको टैपिंग कहते हैं, ठीक है। फिर है आपका कवरिंग, फिर कवरिंग मतलब शोल्डर इधर इधर ना हो जाए उसकी वजह से आप सीधा उठते हैं बिल्कुल, और बाद में डिसीजन लेते हैं कि हमें लेफ्ट जाना है या राइट जाना है, उसको हम कवरिंग कहते हैं, ठीक है। फिर है आपका डाइविंग, ठीक है, डाइव लगाना मतलब गिर कर छूने की कोशिश करना, उसको डाइव कहते हैं। डोज देना मतलब जो चेजर है उसका डायरेक्शन को, जो कंधा है उसको, कंधे हैं उसको इधर उधर को घुमा देना या उसको डोज देना मतलब धोखा देना आप एक तरीके से कह सकते हैं, ठीक है। फिर है रनिंग, फिर आपका लेट एंट्री। लेट एंट्री में क्या होता है कि दो खो बोलने का रूल होता है। अगर जैसे कि एक बैच आउट हुआ तो दूसरा बैच जब एंटर करेगा गेम में, उसको टाइम दिया होता है कि दो खो बोलने से पहले आप गेम में एंटर कर लीजिए, आप ग्राउंड में एंटर हो जाइए। अगर आप दो खो बोलने तक आप एंटर नहीं कर पाए तो पूरा बैच एक साथ आउट हो जाता है, ठीक है। ये होती है आपकी लेट एंट्री। फिर होता है फॉलो ऑन, ठीक है। फिर है आपका बैच, ठीक है, जो तीन तीन के बैच में आता है। फिर पोल टर्निंग, पोल को पकड़ के घूमना। फिर बैक खो, जब फाउल हो जाता है तो पीछे जाके खो देते हैं। बैक खो का मतलब क्या होता है, जब आप एक्टिव चेजर रनर के पीछे भाग रहा होता है तो उसको पीछे भागने की बजाय आप पीछे जाएंगे, उसे एडवांटेज देंगे और पीछे खो करेंगे, ठीक है। ये होता है आपका फाउल पूरा करना। फिर होगा आपका सिंगल चैन। सिंगल चैन क्या होता है कि आप लोगों को, हाँ, अभी मैं ग्राउंड में बता दूंगा जो मैंने पिक्चर बनाई है। फिर होता है डबल चैन, फिर होता है ट्रिपल चैन, ठीक है। देख लेते हैं जो सिंगल चैन और डबल चैन क्या होता है। जो खिलाड़ी आपका यहाँ से देखो, यहाँ से ऐसे जाएगा, ऐसे घूम के, ऐसे घूम के, ऐसे घूम के, ऐसे मतलब ऐसे ऐसे करेगा ना, तो वो हो जाएगी आपकी सिंगल चैन, ठीक है। मतलब एक खिलाड़ी के पास से निकलेगा हर बार तो उसको सिंगल चैन कहेंगे। और फिर दो खिलाड़ी को छोड़ के निकलेगा, जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, ऐसे निकलेगा तो आपकी डबल चैन हो जाएगी। यहाँ से निकलेगा, माफ़ कीजिएगा, यहाँ से, ठीक है। और जो ट्रिपल चैन होती है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिपल चैन होती है। यहाँ पर आपका जो तीन खिलाड़ी के यहाँ से निकलेगा, यहाँ से निकलेगा, यहाँ से निकलेगा और यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो आपका ट्रिपल चैन हो जाएगी। इसको मैं पूरा कर देता हूँ, देखो किस तरीके से होती है। तीन बंदे के पीछे निकला, फिर तीन बंदे के पीछे, फिर पोल घूम के यहाँ पर, फिर तीन बंदे के पीछे इधर से, फिर तीन बंदे के पीछे उधर से, ठीक है, और फिर आ जाएगा यहाँ को, ठीक है। इस तरीके से ये ट्रिपल चैन होती है, ठीक है। तो I hope सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी और जो बाकी चीज़ें हैं हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। उस वीडियो में हम 25 क्वेश्चन कंप्लीट कराएंगे आप लोगों को, जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो आप कोई भी चीज़ आपको समझ ना आए तो आप comment सेक्शन में मेरे को बताना, मैं आपको सारी चीज़ें समझाने की कोशिश करूँगा और आपको सेपरेट भी वीडियो मैं बना दूंगा, ठीक है।